जय श्री कृष्णा, हेलो एवरीवन। आज हम आपके साथ shev bhaji की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। shev bhaji बनाने के लिए हम प्याज को गैस पर जला लेंगे। प्याज पूरा जल जाने के बाद हम उसे निकाल लेंगे और इसी तरह बाकी के प्याज भी जला लेंगे। अब इस तरह हम सूखे नारियल को भी जला लेंगे। नारियल को हमें पूरा नहीं जलाना है, ये थोड़ा सा जल जाए तो इसे हम निकाल कर नीचे रख देंगे, ये अपने आप ही जल जाएगा। इस तरह सारे प्याज और नारियल जलाने के बाद हम इन्हें ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद नारियल को इस तरह बारीक टुकड़ों में कट कर लेंगे और प्याज को भी छील कर टुकड़ों में कट कर लेंगे। अब हम इनको मिक्सर के पॉट में डाल देंगे। पहले नारियल डालेंगे, फिर प्याज, फिर लहसुन की छः सात कलियाँ, दो हरी मिर्च के टुकड़े और एक अदरक का टुकड़ा डालकर इसको अच्छा बारीक पीस लेंगे। इस तरह इसे हम एकदम बारीक पीस लेंगे। सिर्फ पीसते वक्त इतना ध्यान रखना है कि इसमें हम पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, क्योंकि आज हम इसका आधा ही पेस्ट यूज़ करने वाले हैं और आधा हम बाद में पंद्रह दिन तक इसको स्टोर करके वापस यूज़ कर सकते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन में दो टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल गरम होने के बाद हम थोड़ा बारीक कटा हरा धनिया और पेस्ट डालकर अच्छे से भून लेंगे। इसे हम कम गैस पर ही भुनेंगे। थोड़ा भुन जाने के बाद हम इसमें वन फोर्थ टीस्पून हल्दी powder, half teaspoon red chilli powder, half teaspoon धनिया powder, one fourth teaspoon Garam masala डालकर इसे थोड़ा सा भून कर इसमें थोड़ा पानी डालेंगे। ग्रेवी जब थोड़ा सा तेल छोड़ने लगे तब हम मिक्सर के पॉट में जो बचा हुआ मसाला था उसमें का पानी और थोड़ा दूसरा पानी डालकर ग्रेवी को पतला कर लेंगे। अब हम इसमें टेस्ट के अनुसार नमक डालेंगे और इसे बॉईल होने देंगे। जब हमें सर्व करना है तभी हम इसमें Shev डालेंगे। इसी ग्रेवी में हम पातोड़ी की सब्ज़ी और मिसल भी बना सकते हैं। सर्व करते वक्त पहले हम Shev डालेंगे, फिर उस पर गरम-गरम ग्रेवी डालेंगे। अब हरे धनिए से हम उसको गार्निश करेंगे। हमारी shev bhaji बनकर रेडी है। गरम-गरम shev bhaji का गरम-गरम बाजरे की रोटी के साथ आनंद लीजिए।